हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं रूपाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Cook and Fry में। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूं चावल के आटे का मीठा नाश्ता। इसका टेस्ट काफ़ी कुछ अनरसे जैसा है, तो आप इसको ये भी कह सकते हैं कि ये इंस्टेंट अनरसे की रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है एक बोल और इस बोल में हम डालेंगे एक कप चावल का आटा और हमने जितना चावल का आटा लिया है उसका वन थर्ड हमें चीनी लेनी है, यानी कि एक तिहाई कप चीनी हमने डाल ली है पिसी हुई, और दो छोटे चम्मच देसी घी। आप मोइन अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा खस्ता रखना चाहते हैं इसे तो थोड़ा सा घी जो है वो इंक्रीज़ कर दें। और अब इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे हम। और अब हमें इसे नीड करना है दूध में। और दूध आप ये ध्यान रखें एक बार में बहुत सारा दूध ना ऐड कर दें, वरना ये जो आटा है ये काफ़ी गीला हो सकता है, क्योंकि हमने इसमें चीनी मिक्स की है तो चीनी भी अपना पानी छोड़ती है, तो इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही मिल्क आप इसमें ऐड करें। आप देख सकते हैं मैं एक एक दो दो चम्मच ही मिल्क ऐड कर रही हूँ इसमें, और इस तरह से आप इसको गूंद लें। तो इसको गूंदने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा हमें, ये बहुत ही कम टाइम में गूंद जाएगा। और इसके अलावा हमें इसके अंदर, जैसे आप देख रहे हैं मैंने एक कप में मिल्क लिया है, ये जो छोटा कप लिया है मैंने, इसका मुश्किल से हाफ कप मिल्क में ये आटा रेडी हो गया है। और आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ हो चुका है ये आटा, क्योंकि ये चावल का आटा है तो इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी बाइंडिंग नहीं आएगी। तो जब आप इसको हाथ से प्रेस करेंगे तो ये थोड़ा सा टूटेगा, तो ये नॉर्मल है क्योंकि ये चावल का आटा है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से इकट्ठा हो गया है और ये आटा बन के रेडी है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए रख देंगे, 20 मिनट के लिए लगभग ढक के। आप चाहें तो कपड़े से भी ढक के रख सकते हैं इसे। 20 मिनट बाद मैंने इसके ऊपर से प्लेट हटा दी है और हम इसको थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। हथेलियों से इस तरह से प्रेस करते हुए थोड़ा सा इसको चिकना कर लें। तो बस हमारा जो डो है वो बिल्कुल रेडी है। अब हमने ले लिए हैं थोड़े से तिल, ये ऑप्शनल है, अगर आप इन्हें कोट कर देंगे इस नाश्ते के ऊपर तो वो बहुत ही सुंदर दिखेगा नाश्ता और खाने में भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो अब मैंने अपने हाथों को थोड़ा सा देसी घी से कर लिया है ग्रीस और अब इसका एक छोटा सा टुकड़ा लेके डो का, आटे का, और अब हम इसको राउंड करके इस तरह से फ्लैट कर देंगे। आप अपने पसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं इन्हें। आप चाहें तो अनरसे के जो शेप होते हैं बिल्कुल राउंड, उस शेप में भी इसे बना सकते हैं। क्योंकि ये वाला जो शेप है थोड़ी जल्दी सिक जाता है, इसलिए मैं ये वाला शेप बना रही हूँ इसका, और इसको मैंने तिल से कोट कर दिया है।
अब इसी तरह से हम बाकी के पीसेस बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने एक छोटा सा टुकड़ा लिया आटे का और हथेली के बीच में राउंड बना के इसकी बॉल बना के और इसको इस तरह से फ्लैट कर दिया। बहुत ही इजी है, हल्का सा आप घी लगा लीजिए अपने हथेली पे, इसको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और इसकी किनारियाँ भी नहीं फटेंगी। तो ये देखिए हमारा दूसरा पीस भी बन के रेडी है और मैं बाकी के सारे पीसेस भी इसी तरह से बना के तैयार कर लूँगी। तो हमारे सारे पीसेस बन के तैयार हो गए हैं। यहाँ हमने गरम कर लिया है घी। ये बिल्कुल मीडियम गरम घी है, बहुत ज़्यादा गरम ना कर लें घी, और फ्लेम भी हमने रखी है मीडियम पे ही। और मैं एक एक करके इसके अंदर ये सारे पीसेस डाल दे रही हूँ। आप देख सकते हैं एकदम से डालते ही इसके अंदर बबल्स नहीं उठे, यानी कि हमारा जो घी है वो मीडियम हॉट है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। आप बहुत ज़्यादा ठंडा घी भी ना लें, वरना ये जो पीसेस हैं ये काफ़ी ज़्यादा घी अब्जॉर्ब कर लेंगे और अगर आप ज़्यादा गर्म घी में इन्हें फ्राई करेंगे तो आप जानते हैं ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो इसीलिए मीडियम गर्म घी पे, घी में आप मीडियम फ्लेम पे ही इन्हें फ्राई करें। तो इस तरह से धीरे-धीरे पलट दें इन्हें। जब ये एक तरफ से सिक जाएं उसके बाद ही इन्हें पलटें, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और आप देख सकते हैं कि इनका कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होना स्टार्ट हो गया है। इसी तरह से पलटते रहें। और ये देखिए कितना प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है इनमें। तो जैसा कि मैंने बताया, अगर आप बिल्कुल लो फ्लेम पे इन्हें बनाएंगे तो ये काफ़ी टाइट हो जाएंगे, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, बिल्कुल लो फ्लेम पे इन्हें ना बनाएं, लो टू मीडियम फ्लेम रखें। और अब मैंने इन्हें एक किचन टॉवल पे निकाल लिया है, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा घी है वो अब्जॉर्ब हो जाए। तो ये देखिए बनके तैयार है हमारे इंस्टेंट अनरसे या फिर चावल के इंस्ट का इंस्टेंट मीठा नाश्ता, आप जो भी चाहे इसे बुला सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है अंदर से और ऊपर से बहुत ज़्यादा कुरकुरा। तो आप भी इस रेसिपी को बना के ट्राई करें और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।